बहुत बहुत शुक्रिया, स्वागत है आप सभी साथियों का। दोस्तों, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस लगभग लगभग ही कहूँगा सौ दिन पहले जो एक भयावह घोषणा हुई थी माननीय प्रधानमंत्री जी के कंठ से, शाम के आठ बजे के करीब नोटबंदी घोटाले की आधिकारिक उद्घोषणा हुई थी। सौ दिन होने को होने को आए हैं और देश अभी भी नोटबंदी के घोटालों के दंश को झेल रहा है, बर्दाश्त कर रहा है। पिछले चार पाँच दिनों में जो ग्राउंड से खबरें आ रही हैं, नोटबंदी का जो भूत है दोबारा लोगों को सताना शुरू कर दिया है इसने। दोबारा से कैश क्रंच एकदम विजिबल हो गया है, इतना विजिबल कि अब फिर से आप जिस एटीएम के बाहर लाइन नहीं है, बिना चेक किए आप कह सकते हैं कि इस एटीएम में पैसा नहीं है। जब माननीय मोदी जी ने देश के लोकतंत्र की सर्वोच्च स्थली से देश की संसद को आश्वस्त किया कि अब सब कुछ नॉर्मल हो रहा है, तो लगा कि हाँ अब नॉर्मल होना चाहिए, काफी समय बीत गया। दुर्भाग्यपूर्ण ये रहा कि देश की जनता के साथ साथ देश के सांसदों को भी माननीय मोदी जी ने मूर्ख बनाने की कोशिश की, पार्लियामेंट को भी बरगलाने की कोशिश की गई और यह बताने का प्रयास किया गया कि देश में जहाँ तक नोटबंदी के दुष्परिणामों की बात है, अब सब कुछ सामान्य है, जबकि ऐसा है नहीं। जिस दिन वेस्टर्न यूपी के फर्स्ट फेज के चुनाव हुए, एटीएम खाली हो गए, यानी पूरी रणनीति बनाकर उन एटीएम्स को सिर्फ तब तक ही भरा गया जब तक कि वहाँ के लोगों ने वोट नहीं डाला था। अचानक दिल्ली एनसीआर में वोट पड़ चुकने के बाद एटीएम दोबारा से कैश से खाली हो गए। हमें लगता है कि वित्त मंत्रालय इस देश से कोई बहुत बड़ा झूठ है जो छुपा रहा है। देश को तस्वीर साफ करके नहीं दिखाया जा रहा। आरबीआई के गवर्नर साहब अभी भी अगल बगल झांकते हुए दिखाई देते हैं जब उनसे पूछा जाता है कि कुल कितना काला धन आया।
सौ दिन होने को आए, सौ से अधिक मौतें हो गई। इस देश के आम आदमी का सवाल सिर्फ एक है, मोदी जी कितना काला धन आया? लाखों रो लोग बेरोजगार हो गए, नौकरियाँ चली गईं, रोटी के लाले पड़ गए। इस देश के आम आदमी का सवाल सिर्फ एक है कि मोदी जी कितना काला धन आया। व्यापारी, दुकानदार, मजदूर, फैक्ट्री मालिक, और मैं दिल्ली की बात करूँ तो ट्रेडर्स का शहर है ये, तो ट्रेडर्स भी, सबका भारी नुकसान हुआ नोटबंदी घोटाले की वजह से। और इन सबके जहन में भी एक ही सवाल है सौ दिन के बाद भी कि मोदी जी कुल कितना काला धन आया। हमें विश्वास है कि उत्तर प्रदेश में जो चुनाव हो रहे हैं, उत्तर प्रदेश की जनता नोटबंदी घोटाले के लिए जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी और माननीय नरेंद्र मोदी जी को उनके इस कुकृत्य का समुचित जवाब अपने मताधिकार के प्रयोग के जरिए देगी। क्योंकि धीरे-धीरे अब भारतीय जनता पार्टी का जो अपना ट्रेडिशनल वोटर है वो भी कहने लगा कि महाराज जान ले लिया आपने। एक बहुत छोटा सा भक्त समूह है जो इस बात को झुठलाने की कोशिश कर रहा है, और उनके लिए मेरे जहन में सिर्फ एक शेर आता है कि, कि क्या बात निराली दिले खुददार करे है, तड़पे है मगर दर्द से इनकार करे है। पूरा देश आहत है, पूरा देश परेशान है और पूरा देश जानना चाहता है माननीय मोदी जी से कि मोदी जी सौ दिन सौ से अधिक मौतें, सिर्फ एक सवाल, कुल कितना काला धन आया। आम आदमी पार्टी आज यह घोषणा करती है कि नोटबंदी घोटाले के डीमोनेटाइजेशन डिसास्टर के सौ दिनों के बाद, चूँकि अब भी देश में स्थिति सामान्य नहीं है और माननीय मोदी जी ने देश से, देश की संसद से झूठ बोला है, आम आदमी पार्टी सड़कों पर इसकी खिलाफत करेगी, इसका विरोध करेगी। सत्रह तारीख से आम आदमी पार्टी दिल्ली से आरंभ करके नोटबंदी घोटाले के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी के झूठ को जनता के सामने एक्सपोज करेगी।
और सवाल पूछेगी भाजपा से और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व से और माननीय मोदी जी से भी कि कुल कितना काला धन आया। आम आदमी पार्टी के विधायक, कार्यकर्ता दिल्ली के अंदर और देश के अंदर अलग अलग मार्केट्स में जाएँगे, इसी सवाल को लेकर जनता से समझेंगे, बात करेंगे, उनकी तकलीफों को साझा करेंगे और पूछेंगे मोदी जी से उनके साथ मिलकर कि सौ दिन सौ से अधिक मौतें, सवाल सिर्फ एक, आम आदमी का सवाल कि मोदी जी कुल कितना काला धन आया।
इसको मास प्रोटेस्ट बोले इसको मतलब
बिल्कुल
सत्रह।
सत्रह तारीख को दिल्ली से यह विरोध आरंभ होगा। सौ दिन पूरे होने पर ये सवाल नरेंद्र मोदी जी से पूछे जाएँगे। 18 को, 19 को भी दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी के विधायक, कार्यकर्ता अलग-अलग मार्केट्स में जाएँगे। इन्हीं सवालों को लेकर जो व्यापारी वर्ग है, जो दुकानदार है, जो फैक्ट्री मालिक है, जो अभी भी नोटबंदी के दंश को झेल रहा है, उनके साथ मिलकर भी माननीय मोदी जी से यही सवाल पूछा जाएगा कि सौ दिन सौ से अधिक मौतें, एक सवाल सिर्फ कि मोदी जी कुल कितना काला धन आया।
सर लीड कौन करेगा?
मैं बताया आपको, ये दिल्ली के अंदर हर विधानसभा में जहाँ मार्केट प्लेसेस हैं, उन मार्केट प्लेसेस में जनता के प्रतिनिधि, जनप्रतिनिधि यानी हमारे जो विधायक हैं, व्यापारियों के पास जाएँगे, व्यापारियों से, दुकानदारों से, ट्रेडर्स से सबसे सवाल करेंगे और सब मिलकर सवाल करेंगे, बल्कि नरेंद्र मोदी जी से कि सौ दिन बीत गए, सौ से अधिक मौतें हुई, सवाल सिर्फ एक है, कुल कितना काला धन आया।